I, Sanjiv Khanna.
C J I Sanjiv Khanna Bharat के मुख्य न्यायाधीश बनने के बाद से एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। सीजेआई बनने के बाद खन्ना ने मंगलवार को वकीलों को खरी खोटी सुना दी। सीजेआई इस दौरान काफी गुस्से में नजर आए। CJI Sanjiv Khanna ने साफ साफ कह दिया कि किसी भी मामले में जल्द सुनवाई की मांग मौखिक तौर पर नहीं सुनी जाएगी। Supreme Court में मंगलवार को सुनवाई के दौरान CJI Sanjiv Khanna ने बहुत अहम टिप्पणी की। उन्होंने अपनी अदालत में मौजूद वकीलों से साफ शब्दों में कह दिया कि वे अपने मामलों की लिस्टिंग और शीघ्र सुनवाई के लिए मौखिक अनुरोध किसी भी सूरत में न करें। सीजेआई खन्ना ने कहा कि जल्द सुनवाई की मांग ईमेल के माध्यम से भेजें या रजिस्ट्री में लिखित अनुरोध करें, तभी उनके मामलों की सुनवाई होगी। CJI Sanjiv Khanna ने कहा कि तत्काल सुनवाई के लिए अब तक वकील सीजेआई की अगुवाई वाली बेंच के सामने मौखिक अपील कर रहे हैं, अब ये नहीं होगा। वकीलों को ईमेल भेजकर या पत्र देकर ये बताना होगा कि केस की अर्जेंट लिस्टिंग और हेयरिंग क्यों जरूरी है। आपको बता दें, पूर्व अटॉर्नी जनरल और वरिष्ठ अधिवक्ता मुकुल रोहतगी समेत तमाम बार नेताओं, वकीलों ने उनका जोरदार स्वागत किया। इस दौरान मुकुल ने कहा, मैं सीजेआई के रूप में आपके सफल कार्यकाल की कामना करता हूं। शुक्रवार को मुकुल ने कहा कि एक दशक के अधिक समय और सीजेआई वाई के सभरवाल के बाद शीर्ष अदालत को दिल्ली उच्च न्यायालय से एक और सीजेआई मिलेगा। इस दौरान न्यायालय कक्ष में मौजूद अन्य वकीलों ने भी सीजेआई को शुभकामनाएं दी। Supreme Court में अपने छह साल के करियर के दौरान justice khanna चार सौ पचास बेंचों का हिस्सा रहे। उन्होंने खुद एक सौ पंद्रह फैसले लिखे। आइए आपको बताते हैं उन्होंने किन मामलों में फैसले दिए। दो हज़ार चौबीस justice khanna की अगुवाई वाली डिवीजन बेंच ने वोट डालने के बाद वीवीपैट मशीन की पर्चियों के वेरिफिकेशन की मांग वाली याचिका को खारिज किया था। justice khanna ने कहा था कि वोट काउंटिंग की मौजूदा व्यवस्था में कोई दिक्कत नहीं है। justice khanna सहित पांच जजों की बेंच ने राजनीतिक दलों को गुप्त दान देने वाली इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को असंवैधानिक करार दिया था। justice khanna ने कहा था कि वह योजना उचित नहीं है जो वोटर्स के सूचना के अधिकार के खिलाफ है। दो हज़ार तेईस जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाने के फैसले को अगस्त दो हज़ार तेईस में Supreme Court में चुनौती दी गई थी। CJI chandrachud और justice khanna सहित पांच जजों की बेंच ने आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाने के निर्णय को बरकरार रखा था। दो हज़ार तेईस मई दो हज़ार तेईस में तलाक के एक मामले में Supreme Court ने बहुमत से फैसला सुनाया। इसमें कहा गया कि किसी मामले में संविधान के आर्टिकल एक सौ बयालीस के तहत Supreme Court सीधे तलाक का फैसला दे सकता है। दो हज़ार उन्नीस सूचना के अधिकार से जुड़े एक केस में Supreme Court ने कहा कि न्यायिक स्वतंत्रता सूचना के अधिकार के खिलाफ नहीं है। बेंच में शामिल justice khanna ने उस दौरान कहा था कि चीफ जस्टिस का ऑफिस राइट टू एजुकेशन के अधीन हो सकता है। हर केस में जजों की निजता के साथ साथ पारदर्शिता भी होनी चाहिए।
अगर आपको CJI Khanna के बारे में बताएं तो सीजेआई का जन्म चौदह मई उन्नीस सौ साठ को हुआ था। justice sanjiv khanna छह महीने से कुछ अधिक समय तक भारत के चीफ जस्टिस रहेंगे। पैंसठ वर्ष की आयु पूरे होने पर तेरह मई दो हज़ार पच्चीस को खन्ना रिटायर हो जाएंगे। उन्होंने पूर्व CJI dy chandrachud की जगह ली है, जो रविवार को चीफ जस्टिस पद से रिटायर हुए। CJI Sanjiv Khanna के शपथ ग्रहण समारोह में पूर्व चीफ justice chandrachud के अलावा उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल समेत कई महत्वपूर्ण लोग शामिल हुए।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News twenty four.